विष्णु पुराण के अनुसार किसी भी मनुष्य को निर्वस्त्र होकर अर्थात नग्न होकर नहीं करने चाहिए ये तीन काम। विष्णु पुराण के बारहवें अध्याय में गृहस्थ संबंधी सदाचार का वर्णन किया गया है। इसमें एक मनुष्य को सुखी जीवन जीने के लिए और धन संपत्ति अर्जित करने हेतु महत्वपूर्ण नियमों का वर्णन किया गया है। विष्णु पुराण के अनुसार मनुष्य को नित्य देवता, गौमाता तथा अपने माता पिता की सेवा करनी चाहिए। उसे ऐसा कोई भी अनुचित कार्य नहीं करना चाहिए जिससे देवता तथा पितृगण उससे रुष्ट हो जाएं। आइए जान लेते हैं विष्णु पुराण के अनुसार मनुष्य को कौन से कार्य नहीं करने चाहिए जिससे उसे देवताओं के एवं पितरों के श्राप का सामना न करना पड़े। सबसे पहली बात, विष्णु पुराण के अनुसार मनुष्य को कभी भी नग्न पराई स्त्री के दर्शन नहीं करने चाहिए, अर्थात दूसरे की पत्नी को कभी नग्न अवस्था में देखना नहीं चाहिए। बुद्धिमान मनुष्य को कभी भी रात्रि के समय चौराहा, शमशान, उपवन और दुष्ट स्त्री अर्थात व्याभिचारिणी स्त्री के समीप जाना नहीं चाहिए। ऐसा करने से उसके जीवन में दुर्भाग्य आता है। मनुष्य को दूसरों का थोड़ा भी धन चुराना नहीं चाहिए और कभी किसी से कड़वी वाणी में बातें नहीं करनी चाहिए, अर्थात किसी का अपमान भी नहीं करना चाहिए। चंद्रमा, सूर्य, अग्नि की तरफ मुख करके मल मूत्र का त्याग नहीं करना चाहिए, इससे मनुष्य का पुण्य नष्ट हो जाता है। भोजन करते समय, देव पूजा करते समय और कोई भी मांगलिक कार्य करते समय थूकना नहीं चाहिए, इससे पूजा का फल व्यर्थ हो जाता है। आइए अब जान लेते हैं मनुष्य को निर्वस्त्र होकर कौन से कार्य नहीं करने चाहिए। सबसे पहली बात, नग्न होकर ना करें स्नान। विष्णु पुराण के बारहवें अध्याय में कहा गया है कि व्यक्ति को पूरी तरह से नग्न होकर स्नान नहीं करना चाहिए। अगर आप स्नान करने जा रहे हैं तो आपके तन पर एक कपड़ा तो होना ही चाहिए। दरअसल shri krishna ने अपनी लीलाओं में नहाते वक्त गोपियों के वस्त्र चुराकर यह संदेश दिया था कि मनुष्य को स्नान करते वक्त निर्वस्त्र नहीं होना चाहिए, क्योंकि इससे जल के देवता का अपमान होता है। दूसरी बात, नग्न होकर नहीं सोना चाहिए। विष्णु पुराण के अनुसार पूर्ण रूप से नग्न होकर नहीं सोना चाहिए। ऐसा करने से चंद्र देवता का अपमान होता है। इसके अलावा यह भी कहा जाता है, रात के समय पितृगण अपने परिजनों को देखने के लिए आते हैं और उन्हें नग्न देखकर पितरों को काफी दुख होता है। साथ ही यह कहा जाता है कि नग्न होकर सोने से नकारात्मक शक्तियां आपको अपना शिकार बना सकती हैं। साथ ही नग्न होकर देखे गए शुभ स्वप्नों का फल मनुष्य को नहीं मिलता है। महिलाओं को अपने बाल खोलकर भी नहीं सोना चाहिए, इससे उन्हें मानसिक परेशानी उठानी पड़ सकती है।
तीसरी बात, नग्न होकर पूजा न करे। कुछ लोग निर्वस्त्र होकर देवी देवताओं की आराधना करते हैं, लेकिन विष्णु पुराण के अनुसार पूजा के दौरान नग्न होने के बजाय बिना सिले हुए वस्त्र पहनने चाहिए। इसके अलावा पूजा या यज्ञ के दौरान नग्न होकर आचमन करना विधि के खिलाफ माना जाता है, इसलिए पूजा या आचमन के दौरान व्यक्ति को निर्वस्त्र नहीं होना चाहिए। तो ये थे वह तीन कार्य जो निर्वस्त्र होकर नहीं करने चाहिए। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आया हो लाइक जरूर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। धन्यवाद।